तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे nifty के बारे में। कल इसी समय आपको कहा था nifty सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस, तीन सौ बीस से लेके सत्रह हज़ार पाँच सौ तक nifty कहीं ना कहीं क्लोज होता हुआ आपको देखने को मिल जाना चाहिए। उसके ऊपर मिले तो एक ब्रेकआउट होगा, वरना वहाँ पर तो nifty आपको एक बार जाता हुआ देखने को मिल जाएगा। एक कल का समय था और एक आज का समय है। लास्ट पे घूम फिर कर nifty 17,350 पे ही बंद हुआ। तो कल जो हमने कहा था कि 100 पॉइंट की आपको एक मूव देखने को मिलना चाहिए, वो देखने को मिलता हुआ आपको मिला है। अब कल क्या हो सकता है वो हम बताएंगे। देखिए, जितना ज़्यादा ये nifty कंसोलिडेट कर रहा है उतना ज़्यादा अच्छा है, उतना ज़्यादा अच्छा है ऑप्शन बायर के लिए। अब तक मैं कह रहा था कि जो इन द मनी, जो आउट ऑफ द मनी या जो at the money option buyer है वो थोड़ा सा या तो वेट करें अगर आपसे नहीं होता है तो, या अगर आप अपने जो ऑप्शन के ट्रेड्स हैं उसे out of the money at the money से इन द मनी पे ले आइए। जो आज भी इन द मनी ऑप्शन में ट्रेड किया होगा उसने अच्छा खासा profit अर्न किया है। जो at the money out of the money option trade किया होगा 99.99% मैं कह सकता हूँ उन्होंने आज लूज ही किया है, क्योंकि कॉल साइड हो या पुट साइड हो दोनों के ही प्रीमियम गिरे हैं। और इनफैक्ट कॉल साइड के तो ऑप्शंस की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा आज हाई है। अगर कोई कैरी करके गया आउट ऑफ द मनी या एट द मनी, अगर बाय चांस मार्केट फ्लैट खुलता है या बहुत मिनिमल गैप अप भी खुलता है तो भी आपके प्रीमियम बढ़ेंगे नहीं, घटेंगे और आपको लॉस होने वाला है। तो इसके लिए मैं कह रहा था कि आउट ऑफ द मनी और एट द मनी ऑप्शन से दूर रहिए। अब मैं आपको कह रहा हूँ अब रेडी हो जाइए, out of the money at the money जो ऑप्शन ट्रेडर्स है वो अब रेडी हो जाइए, क्योंकि nifty में एक ब्रेकआउट आ सकता है किसी भी साइड आए। हमारा व्यू है 17,700 जाने का, वो हमारा पॉजिटिव व्यू है। 600 तो मिनिमम जाना ही चाहिए, वो हमारा व्यू है। हायर साइड पे आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ अगर डाउन साइड भी ब्रेकडाउन आता है तो अब वो थोड़ा फास्ट होगा, डीप होगा, फास्टर होगा। तो अब जो भी अगर एट द मनी या out of the money option trader है वो भी अगर ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहे तो कर सकते हैं। कल के लिए अगर हम बात करें, एक ही लेवल होगा, इंपॉर्टेंट लेवल होगा 17,350, ये क्रॉस हो तो 17,550 तक एज सच कोई रेजिस्टेंस नहीं है। एक छोटा रेजिस्टेंस अगर आपको ड्रॉ करना है कि भाई एक, एक रेजिस्टेंस हो चाहिए ही चाहिए, तो छोटा सा एक रेजिस्टेंस आपको मिलेगा 450 के आसपास, उसके पहले कोई रेजिस्टेंस नहीं है। तो 350 से 450 तक तो पूरा क्लियर रूट आपको देखने को मिल रहा है, और फिर 450 से 550, यानी करीब करीब 200 पॉइंट की जगह आपको nifty में देखने को मिल रही है, जो इस एक्सपायरी तक या फ्राइडे तक पूरी हो जानी चाहिए। एक्सपायरी कोशिश करेंगे ऑप्शन ट्रेडर्स जो सेलर्स है कि वो 17,500 के आसपास कहीं ना कहीं हो जावे तो वो मैक्सिमम profit गेन कर लेवे। 17,500 के ऊपर निकलता है तो आपको 700 के लेवल्स भी आते हुए देखने को मिलेंगे, फिर भी एक रेजिस्टेंस 17,550 के आसपास देखने को मिल सकता है। तो कल के लिए सिंपल हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स के लिए आपको जगह मिल रही है। 350 निकले, 450 के लिए ट्रेड कीजिए, 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस डालिए। गैप अप खुलता है, 450 के ऊपर सस्टेन करता है, 25 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ वापस बाय ट्रेड कर सकते हो 550 के लिए। अगर फ्लैट खुलता है तो 350 को स्टॉप लॉस मानते हुए ट्रेड ले सकते हो। तो सिंपल सा रूल आपको फॉलो करना है। 350 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, ये पार, पार करें आपको बाय करना है। 350 से 450 के बीच में कोई रेजिस्टेंस नहीं है, 450 के बाद 550 तक कोई रेजिस्टेंस नहीं है, यानी 200 पॉइंट की जगह है। और अगर कोई थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिस्क यानी 50 पॉइंट का रिस्क लेना चाहता है तो 350 पे आप बाई कीजिए, 300 का स्टॉप लॉस डालिए और सीधा 550 तक आप Target मान के चल सकते हो, यानी 200 पॉइंट्स का Target, 50 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस। तो अच्छा आपको वन इस टू फोर का रिस्क रिवॉर्ड वाला ट्रेड मिलेगा, जिसमें आपको रेजिस्टेंस के लिए वेट नहीं करना, 450 के लिए वहाँ पे आपको profit बुक नहीं करना, आपको बुक करना है सीधा 550 पे। अगर वहाँ से रिवर्स होता है तो आप आपका कॉस्ट पे एग्जिट कर जाइए, अगर रिवर्स नहीं होता तो डायरेक्ट आप 550 पे एग्जिट कर सकते हैं, कोई कम क्वांटिटी में अगर ट्रेड करें उसके लिए मैं कह रहा हूँ। कल अगर आपका फिक्स वापस 21 के नीचे, ये याद रखिएगा 21 या 22 के नीचे ट्रेड करे तो ही आपको एट द मनी या out of the money options में जाना है, वरना अगर वापस ये विक्स 22 के ऊपर चला जाता है तो आपको deep in the money options में आ जाना है। सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार के नीचे के जो भी ऑप्शंस हैं उनमें आपको ट्रेड करना है। सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार के ऊपर के ऑप्शंस में आपको ट्रेड नहीं करना है अगर आपको profit में रहना है तो। बाकी अगर आपको खाली ब्रोकर के लिए कमाना है तो फिर आप at the money out of the money trade कर सकते हो। तो कल के लिए व्यू काफ़ी क्लियर है, कल भी एक बुलिश ट्रेड होना चाहिए। डाउन साइड रिस्क कैप है 300 के आसपास, 300 निकलता है तो वापस 17,080 से लेके 17,300 इसी रेंज के अंदर कहीं ना कहीं घूमेगा और फिर चांसेस आर वेरी हाई कि एक्सपायरी के पहले 17,500 भी नहीं निकलेगा, 17,400 भी नहीं निकलेगा और 17,350 भी नहीं निकलेगा। तो कल देखना होगा, अगर 300 के नीचे जाता है तो फिर वही एक रेंज बाउंड हो जाएगा, फिर दो दिन के लिए और रेंज में रहेगा और जो भी प्रीमियम है पूरा का पूरा इरोड हो जाएगा और फिर आपको फ्रेश मूव फ्राइडे से देखने को मिलेगा। वरना हायर चांसेस है कि अगर 350 निकले तो 450 और 550 तक भी जा सकता है, 550 निकलता है तो फिर 700 के टारगेट्स भी आपको आते हुए देखने को मिल जाएंगे। वही अगर हम बात करें bank nifty की, तो bank nifty कल स्ट्रांग था, आज वीक हो गया। अब कल के लिए अगर हम बात करें तो bank nifty में अभी भी 36,000 एक रेजिस्टेंस के लेवल के आसपास जाकर bank nifty ने क्लोजिंग दिया है। अगर आप 15 मिनट्स चार्ट पैटर्न में देखोगे तो एक रेजिस्टेंस लेवल पे जाके bank nifty ने क्लोजिंग दिया है। डेली चार्ट पैटर्न के हिसाब से अगर हम बात करें 36,000 निकलता है तो 36,200 या 300, इनफैक्ट 300 पॉइंट मैं कहूँगा 36,300 तक कोई रेजिस्टेंस नहीं है। क्लोज हुआ है 35,850 के आसपास, हाई लगाया था लास्ट टिक जो गई थी वो 35,950 के आसपास गई थी, तो 100 पॉइंट नीचे क्लोज हुआ है। तो किसी ने अगर out of the money buy कर रखा है, इसके लिए मैं कह रहा था, चीख चीख के कह रहा था, बार बार कह रहा था कि out of the money at the money option मत बाय कीजिएगा। किसी ने out of the money buy कर रखा है तो कल अगर bank nifty 100 पॉइंट ऊपर भी खुलता है तो भी आपको profit नहीं होने वाला, आपको लॉस ही होने वाला है। क्यों? क्योंकि आपका जो ऑप्शन है, अगर आपने किसी ने लास्ट मोमेंट पर बाय किया 35,950 के आसपास किसी ने बाय किया जब bank nifty था और अब क्लोज हुआ है 35,850 के आसपास, तो अगर 100 पॉइंट भी ऊपर जाता है तो आपका तो टाइम डीके हो जाएगा और आपका जो प्रॉफिटेबल ट्रेड है वो लॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, भले मार्केट आपकी दिशा में गए। इसके लिए डीप इन द मनी और deep in the money carry करने के लिए थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा होता है, वो आपको एक्सपेक्ट करना पड़ेगा। कल के लिए बात करें 36,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। ये सारा हम जो ड्राइंग है उसको एक बार क्लियर कर देते हैं तो आपको क्लियरली समझ में आवे।
थर्टी सिक्स थाउज़ेंड एक रेजिस्टेंस होगा, वो रेजिस्टेंस पार करे थर्टी सिक्स थाउज़ेंड, इनफैक्ट मैं कहूँगा थर्टी सिक्स थाउज़ेंड सेवेंटी या थर्टी फाइव नाइन सेवेंटी, सॉरी हाँ थर्टी फाइव नाइन सेवेंटी एक बार पार करे तो bank nifty आपको स्ट्रॉन्ग होता हुआ देखने को मिलेगा। ऊपर के बाजू कल ही कल के लिए thirty five, thirty six two fifty के टारगेट्स आते हुए देखने को मिलेंगे और उसके बाद आपको थर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के टारगेट्स आते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो thirty six two fifty, thirty six five hundred ये दो टारगेट्स आपको आते हुए देखने को मिल सकते हैं। कल के लिए मैं बात करूँ bank nifty के अंदर। नीचे के बाजू सपोर्ट की बात करें तो नीचे की बाजू ये लास्ट सपोर्ट है, ये अगर जाता है थर्टी फाइव सेवन फिफ्टी अगर जाता है तो फिर bank nifty को भी भूल जाइएगा। थोड़ा सा इसको अगर मैं और ट्रेड करूँ तो थर्टी फाइव सेवन हंड्रेड ये अगर निकलता है तो फिर bank nifty को भूल जाइएगा, फिर थर्टी सिक्स थाउजेंड पार नहीं होने वाला एक्सपायरी के पहले। फिर bank nifty वापस वही अपने thirty five thousand, thirty five thousand eight hundred इसी रेंज में कहीं ना कहीं और दो दिन वेस्ट करके अपना जो भी प्रीमियम है वो सारा का सारा ऑप्शन सेलर्स कमा लेंगे, क्योंकि ऑप्शन बायर्स के लिए लास्ट दो हफ्ते काफ़ी अच्छे थे। तो अभी दो हफ्ते से कंसोलिडेशन चल रहा है, लास्ट एक हफ्ता चला, ये हफ्ते भी मैंने कहा था कोई बहुत, बहुत बड़ा मूव मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। ब्रेकआउट होगा तो जाएगा thirty five, thirty six, two fifty, फिर थर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड और थोड़ा एक्सटेंड हुआ तो थर्टी सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड। अगर two hundred day moving average निकलता है तो फिर कोई नई बात बनेगी, वरना वहाँ पर जाके ये थक जाएगा, वहाँ पर जाके ये गिव अप कर देगा। अगर thirty six, thirty five thousand seven hundred break होता है तो फिर बाइंग के लिए भूल जाइएगा, फिर ये कंसोलिडेट ही होगा। फिर दो दिन के लिए आप अपनी छुट्टी बनाइए, ऑप्शन बायर जो है और ऑप्शन सेलर जो है वो अपना काम कर देंगे। डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा तो डिस्क्लेमर भी पढ़ लीजिए, ग्रुप में ज्वाइन नहीं हो ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।